अक्सर लोगों को मैं देखता हूँ कि उनकी सोच में मनफ़ी बातें जो हैं वो बहुत ज़्यादा होती हैं। और ये नेगेटिव सोचने की जो आदत है वो उनको बहुत जो है नुकसान पहुंचाती है। और वो जो जिस भी क्राइसिस में होते हैं, जिस भी मुश्किल में होते हैं, उनको ये नेगेटिव सोचने की आदत जो है उस क्राइसिस को जो है वो दस गुना ज़्यादा बढ़ा देती है, उनका खौफ ज़्यादा बढ़ जाता है। और वो काम जो आसानी से हो जाना था या जिस काम के लिए इतनी मुश्किलात नहीं थी, वो भी मुश्किलात का शिकार हो जाता है। अक्सर औक़ात हम ये सोचते हैं कि ये क्यों हो गया, ये हादसा मेरे ही साथ क्यों हो गया, ये वाक़या मेरे साथ क्यों पेश आया, उसने मुझसे ये क्यों कहा। ये ऐसी बातें हैं कि जो आपको <clears throat> अपने काम से दूर कर देती हैं, आपको अपनी जो असल आपकी जो कुव्वत है, जो मुस्बत काम करने की कुव्वत है, उससे दूर हटा देती है। इसलिए इस बात को भूल जाएँ कि आपके साथ कोई हादसा हो गया है, आपके साथ कोई मुश्किल पेश आ गई है और उससे आगे बढ़ें। वो करें कि अब क्या करना है, अब इसके बाद अगला कदम मुझे जो है वो क्या उठाना है। हिंदुस्तान की जो एक नामवर अदाकारा थी मीना कुमारी। मीना कुमारी जो थी वो उनके पास दुनिया की दौलत भी बहुत थी, खूबसूरत भी बहुत थी, शोहरत भी उन्हें बहुत हासिल थी। लेकिन उनकी ज़िंदगी के अंदर डिप्रेशन जो है वो बहुत जो है रच बस गया था। और वो फ़िल्म के जो जो शूटिंग होती थी उससे पहले भी वो अक्सर व बेशतर उदासी, रोना धोना और उनकी एक आदत सी बन गई थी। तो इस तरह की मीना कुमारी वाली आदत ना अपनाएँ और अपने आप को एक जो है तवाना फ़र्द की तरह एक माशरे में कामयाब होने वाले फ़र्द की तरह जो है वो आगे बढ़े। अपने आप से ये सवाल ज़रूर करें कि मैं ज़िंदगी में खुश हूँ कि नहीं हूँ। अगर आप ये सवाल करेंगे तो फिर आपको जो है इसका जवाब भी मिलेगा। आपको ये सोचना चाहिए कि मैं ज़िंदगी में जहाँ पहुँचना चाहता था वहाँ पहुँचा या नहीं पहुँच सका।
जब आप इन सवालों पे गौर करेंगे तो आपको महसूस होगा कि आप जितने पीछे चले जाएँ और पीछे चले जाएँ, बचपन के हालात को देखें, उसके बाद अपनी तालीम को देखें, उसके बाद अपनी जद्दोजहद को देखें, तो आपको अंदाज़ा होगा कि आप तो बहुत कामयाब आदमी हैं, आपने तो बहुत कुछ पाया है, आपने तो बहुत कुछ हासिल किया है, आप कहाँ से चले थे और कहाँ पहुँचे हैं। तो इस बात को अपने पास से निकालिए कि ये क्यों हो रहा है, ये उदासी जो है मेरी फ़ितरत का हिस्सा क्यों बन गई है, ये मेरा मिजाज क्यों बन गया है। अक्सर व बेशतर जो है मैं भी अक्सर कामों के बारे में जब कोई मुझसे कहता है तो मैं जो है मेरी पहली फीलिंग यही होती है कि यार क्या ये मुश्किल काम है। तो मैं खौफ का शिकार भी हो जाता हूँ और अगर कोई कहे कि भाई नई गाड़ी ख़रीद लो तो मैं कहूँगा नहीं यार, नई गाड़ी ख़रीदना बड़ा मुश्किल है और गाड़ी को चलाना मुश्किल है और गाड़ी जो है उसको रखना बहुत मुश्किल है। इसलिए मुश्किल है कि मेरी एक गाड़ी चोरी हो चुकी है। तो मेरी गाड़ी जब चोरी हो चुकी है तो उसका जो खौफ है वो मेरे दिल में बैठ गया है, लेकिन अब मैंने ये खौफ निकाल दिया है और अल्लाह ताला ने जो है वो कोई ना कोई इसका सबब होगा और अल्लाह ताला उससे ज़्यादा अच्छा सिला देंगे और अल्लाह ताला ने दिया भी हुआ है। तो अक्सर पिकनिक की और इस तरह की जो बातें होती हैं वहाँ पे भी ये वसवसे और ख़ौफ़ और ये इस तरह की फीलिंग्स आ जाती हैं कि यार पता नहीं वहाँ क्या होगा, गर्मी होगी, ये होगा, वो होगा। लेकिन इन तमाम चीज़ों को जब आप अपने ज़हन से निकाल देते हैं और उस प्लान पर उस पर अमल करना शुरू करते हैं और उस जगह पहुँचते हैं तो आपको बेपनाह खुशी होती है कि यार ये तो मैंने सोचा भी नहीं था और ये ऐसी जगह है और इतना शानदार माहौल है और ये है। तो ये इसलिए है कि आप चीज़ों को मनफ़ी अंदाज़ में सोचते हैं और ये मनफ़ी अंदाज़ में सोचना जो है आपके कामों पे भी असर करता है, आपके हालात को भी नुकसान पहुंचाता है और आपकी कामयाबियों में भी जो है वो मुश्किल पैदा करता है। इस पैटर्न को बदलने के लिए कि आप को ये चीज़ क्यों तंग कर रही है और ये चीज़ जो है आपको क्यों ख़राब कर रही है, इस पर आपको सोचना चाहिए। फिर इसके ऊपर सोचना ही नहीं चाहिए, बल्कि इसको बदलने के लिए भी कोशिश करनी चाहिए और ऐसी कोशिश करनी चाहिए कि जिसमें तसलसल हो, जिसमें इस बात का यकीन हो कि ये काम जो है मैं कर रहा हूँ, उससे मेरे हालात बदल जाएँगे, मेरे जो कामयाबी है वो मुझे मिलेगी और इससे मुझे फ़ायदा हो रहा है। तो फिर जब ये आप चेंज करना शुरू करेंगे और उसको वक्त गुज़रने के साथ अगले साल आप देखेंगे, उसके बाद देखेंगे तो आपको महसूस होगा कि आपने तो बहुत अच्छा सफ़र किया है, आपने तो बहुत कुछ हासिल किया है। और ये काम जो है, इसको कल पे ना टालिए कि अगर ये काम मैं कल से करूँगा, ये सोचना मैं कल से शुरू करूँगा, ये कामयाबी के लिए जद्दोजहद मैं कल से शुरू करूँगा। ये काम जब आपको करना है तो आज ही से शुरू कीजिए, अभी से शुरू कीजिए, अभी इसके बारे में जो है वो कदम उठाइए और इसको किसी तरीक़े से जिस तरह भी आपने सोचा हुआ है उस तरीक़े से करने की कोशिश कीजिए। हमारा दिमाग जो है सिर्फ़ अपनी बात सुनता है, ये किसी दूसरे की बात नहीं सुनता। इसलिए हमें ये डर लगा रहता है कि हमें ये डर लगा रहता है कि हमें कोई जो कुछ कह रहा है वो सही है या नहीं है। लेकिन अगर यही बात हमारा दिमाग कहे, हमारा दिल कहे, तो वो बात जो है हमें अच्छी लगती है और हम उसको करने के लिए कोशिश करते हैं। तो इसलिए जो भी फ़ैसला करें उसको दिल और दिमाग से करें और अपना फ़ैसला करें। जब आप अपना फ़ैसला करते हैं तो उसमें जो अपनाइयत होती है, उसमें जो जोश होता है, उसमें जो आगे बढ़ने का जज़्बा होता है, वो बहुत ज़्यादा होता है। बहुत सारे लोगों की ज़िंदगी में इस तरह के वाक़यात होते हैं कि उन्हें बहुत ज़्यादा मुश्किल पेश आती है और बहुत परेशानी की हालत में रहते हैं। और यही लोग अगर उस परेशानी के साथ किसी और बड़ी मुश्किल से दो चार हो जाएँ तो फिर उस परेशानी को भूल जाते हैं। तो यही है ज़िंदगी के अंदर जो है कोई चीज़ हतमी नहीं होती कि आपकी एक परेशानी है तो आप जो है उसके जो है उसकी वजह से आप अपनी ज़िंदगी को मुश्किल बना लें। अपनी ज़िंदगी को आसान बनाइए और मुश्किलात से निकलने की कोशिश कीजिए। जब आप मुश्किलात का हल ढूँढने की कोशिश करते हैं तो आपको बहुत सारी जो है ऐसे रास्ते और ऐसे हल निकल आते हैं जिससे आप फ़ायदा उठा सकते हैं।
अब देखिए ना कि अगर आपके पास माचिस है और आप ये तजर्बा करके देखिए कि अगर आपके पास माचिस है और आप उस माचिस की तीली को जलाते हैं और एक गिलास जिसमें पानी है, उस जली हुई तीली को पानी के गिलास में डालेंगे तो तीली बुझ जाएगी, इसलिए कि उसमें पानी है और पानी की खासियत ठंडा है। लेकिन अगर यही माचिस की तीली जो है वो किसी चीज़ में डीज़ल है और उसमें वो माचिस की तीली फेंक दें तो वो भड़क उठेगी और आग जो है वो लग जाएगी। तो यही आपकी ज़िंदगी का हाल है। अगर आपके अंदर शांत है, सुकून है, इत्मीनान है तो कोई भी मुश्किल आएगी, वो आपको उस से मुकाबला कर लेगी। लेकिन आपके अंदर अगर गुस्सा भरा हुआ है, परेशानी भरी हुई है और आप जो है उस चीज़ से निकल ही नहीं रहे तो आने वाली कोई भी मुश्किल, कोई भी परेशानी जो है वो आपके जो है उस परेशानी को दो चंद कर देगी, बढ़ा देगी और ज़्यादा आपका गुस्सा बढ़ जाएगा और आपका डिप्रेशन बढ़ जाएगा। तो अपने आप को शांत रखिए, मुतमईन रखिए, अल्लाह ताला से दुआ कीजिए, अल्लाह ताला की इबादत कीजिए।